आज का ये वीडियो जो कि हम सात जून को अपलोड कर रहे हैं, इसमें एक ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था सिक्स जून, मतलब कि कल। सो कल जो ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था, वीडियोस वगैरह सब कुछ कंप्लीट कर लिया था, बट किसी रीज़न से हम इसको कल अपलोड नहीं कर पाते, जिस वजह से हम इसे आज यानी कि सेवन्थ ऑफ जून को अपलोड कर रहे हैं। सो, कल का तो पूरा सब कुछ आगे की वीडियो में आपको दिख ही जाएगा, बट आज के दिन हमने किसी भी तरह का कोई ट्रेड एग्जीक्यूशन नहीं किया, क्योंकि मार्केट देख करके बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा था कि इसका मूवमेंट होने क्या वाला है। और जब भी ऐसा होता है, जब भी ऐसा मेरे साथ होता है, तो मार्केट पूरी तरह से साइडवे हो जाती है। आपको अब देखने से ऐसा लग रहा होगा कि इसमें बहुत पैसा लोगों ने बनाया होगा, लेकिन हम हम जितना अपने एक्सपीरियंस से समझ पा रहे हैं ना, सिवाय लॉस के, ज़्यादातर लोगों ने आज के दिन सिर्फ और सिर्फ लॉस ही किया होगा। आप मैक्सिमम स्टॉक्स उठा करके देख लो, आप निफ्टी को ट्रेड कर रहे हो या फिर आप बैंक निफ्टी को ट्रेड करते हो। देखिए बाकी के अगर हम स्टॉक्स देखें, आप बजाज फिनसर्व देख लेते हैं, ये तो बुरी तरह से साइड वे पड़ा हुआ है। ये देखिए मॉर्निंग की कैंडल बन गई, पूरा स्टॉक साइड वे। सो आज कॉन्फिडेंस नहीं आया ट्रेड एग्जीक्यूट करने का, इस वजह से कोई ट्रेड एग्जीक्यूट हमने नहीं की। एंड मॉर्निंग में हमने ग्रुप में टेलीग्राम ग्रुप पर अपडेट कर दिया था कि I am not trading today, S L day है आज का। थोड़ा सा एक्स्ट्रा कंफर्मेशन के साथ ही कोई भी अगर ट्रेड मिलता है तो आप लोग लेंगे, जिस पर आपको पूरा कॉन्फिडेंस हो। अदरवाइज़ अगर आज ट्रेड नहीं करते हो तो कोई बुरी बात नहीं, इसमें फिर नीचे शायद नहीं लिख कर क्या रहा होगा, रिलैक्स करो हमने लिखा है। तो आज का सेशन पूरी तरह से अपना ऑफ सेशन रहा है, कोई एग्जीक्यूशन नहीं है। सो आगे का जो वीडियो उसको बहुत इत्मीनान से और आराम के साथ देखिएगा, क्योंकि कल काफ़ी मेहनत लगी है ये वीडियो बनाने में। तो वीडियो अगर अच्छा भी लगता है तो उसको लाइक कीजिएगा एंड स्टार्ट करते हैं अपना आज का video. Hello traders and welcome to the studio. Members, Ipica lab को आज के दिन हमने ट्रेड किया है एंड मॉर्निंग में थोड़ा सा बिजी थे, जिस वजह से पूरा ट्रेड हम रिकॉर्ड नहीं कर पाए हैं। इस ट्रेड को हमने मॉर्निंग में एग्जीक्यूट किया था एंड इस वक्त चल रहा है थाउजेंड फोर हंड्रेड के अराउंड हम इसमें प्रॉफिट में बने हुए हैं। थाउजेंड क्वान्टिटीज़ हमने इसके अंदर एक्टिव की थी seven twenty eight point six zero rupees के लेवल पर, seven two eight point six zero. अभी आज का ये ट्रेड तो हम आपको क्लियरिफाई करेंगे ही किस तरह से क्या एग्जीक्यूशंस रहे हैं, कैसे हमने ट्रेंड आइडेंटिफाई किया, एंट्री, स्टॉप लॉस, टारगेट्स वगैरह सब कुछ। इसके अलावा टेक्निकल एनालिसिस एक तरह से अगर हम लोग शुरुआत ही कर रहे हैं, एक बिगनिंग लेवल पर हैं, तो कैसे में पढ़ना होगा। तो जब हम आपसे ये बोलते हैं कि शुरुआत से शुरू करेंगे तो ये बिल्कुल मत समझिएगा कि अभी हम कैंडलस्टिक्स पढ़ना स्टार्ट कर देंगे, नहीं। प्राइस एक्शंस को और अच्छी तरह से हम लोग कैसे साफ बना सकते हैं, कैसे उसको और क्लीन कर सकते हैं, क्योंकि कोई इंडिकेटर नहीं लगाना है, किसी तरह का कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं रखने, सिर्फ कैंडल्स के हाइज एंड लोज के थ्रू आने वाले मूवमेंट्स को जज करना है, वॉल्यूम्स को रीड करना है, ट्रेंड आइडेंटिफाई करना है, स्टॉक सेलेक्ट करना है, एंट्री एग्जिट स्टॉप्स लगा करके छोड़ देना है। इसके बाद में या तो स्टॉप लॉस या टारगेट। तो सिंपल सी इसी टेक्निक और इसी मेथड को लेकर के हम लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे। और अभी इपिका लैब को जिस तरह से हम ट्रेड, जिस तरह से हम रीड करेंगे ना, वैसे ही आप आने वाले चार्ट्स को रीड करोगे। समय मिलेगा तो इपिका लैब के अलावा भी एक दो चार्ट्स के ऊपर हम आपको प्रैक्टिस करके और रीडिंग करके दिखाएंगे। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा एंड अगर चैनल पर आप पहली बार आओ तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। एंड TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप चाहो तो TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर सकते हो। कई बार ऐसा होता है कि हम यूट्यूब पर एक्टिव नहीं हो पाते हैं, तो फिर टेलीग्राम के थ्रू हम अपना सपोर्ट जो भी होता है वो आप लोगों तक पहुँचाया करते हैं। सो थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। एक चीज़ ये याद रखिएगा, जब हम लोग रीडिंग करते हैं तो इसमें कभी भी हम लोग ओपन प्राइस या फिर क्लोज प्राइस के थ्रू मार्किंग नहीं करते, ना ही हम क्लोज प्राइस से मार्किंग करेंगे, ना ही ओपन प्राइस से मार्किंग करेंगे। हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट होता है वो होगा हाई और क्लोज। ऐसा इसलिए, इसके पीछे की थ्योरी यही है कि प्राइस ने जहाँ तक मूवमेंट की है, जहाँ तक उसने हाई लगाया है और जहाँ तक लो लगाया है, मेरे लिए वो एरिया इंपॉर्टेंट है। उसने कहाँ पर ओपन किया, कहाँ पर क्लोज किया, मेरे लिए उसका कोई मायने नहीं है। आप कभी भी देख, देखोगे कि जो हम मार्किंग्स करते हैं, ये हम मार्किंग्स की बात कर रहे हैं, रीडिंग तो बेशक हम ओपन हाई लो क्लोज दोनों से ही करते हैं। और कई बार ऐसा होता है कि जब रीडिंग की बारी आती है तो एक कैंडल मेरी स्ट्रॉन्ग, किसी कैंडल ने स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग दी है या वीक क्लोजिंग दी है, ये तो उस कैंडल के क्लोजिंग प्राइस से, क्लोजिंग प्राइस पर ही डिपेंड करेगा या फिर ओपन प्राइस से डिपेंड करेगा। लेकिन जब मार्किंग हम करते हैं, किसी भी कैंडल को मार्क करेंगे तो हमेशा हाई या फिर लोज के थ्रू ही आप मार्क करना, ये आपको बहुत ज़्यादा मदद कर देगा। क्योंकि होता क्या है, अब मान लीजिए आपने किसी कैंडल की मार्किंग करने के लिए या ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए डेली टाइम फ्रेम पर आपने ओपन प्राइस मार्क कर लिया। अब ओपन प्राइस के पास में प्राइस आपका कई बार कंसोलिडेट होता हुआ दिखाई पड़ेगा। सिर्फ यही नहीं कि ओपन प्राइस मार्क नहीं करना है, हमने बोल दिया बात खत्म हो गई। इस चीज़ को समझिए कि ओपन प्राइस को मार्क क्यों नहीं करना है, क्योंकि कई बार हमने देखा है कि प्राइस इस जगह पर कंसोलिडेट करेगा, यहाँ पर क्लोजिंग करके ये अपसाइड की तरफ भी चला जाएगा इस तरह से और वापस रेंज के अंदर आ जाएगा। तो आपको इस जगह पर क्या होगा ना, ओपन प्राइस के पास में प्राइस अप एंड डाउन, आपके ड्रॉ किए हुए लेवल को अप डाउन अप डाउन वो कई बार ब्रेक करते हुए दिखाई पड़ेगा लोअर टाइम फ्रेम पर। और इसके जस्ट अपोजिट जब आप मार्किंग करोगे हाई पर तो बिल्कुल एग्जैक्ट मार्किंग होती है। इसलिए जब भी हमें प्राइस को रीड करना हो, हम कोशिश ये करते हैं कि हाई एंड लोज इनको मार्क करें। ज़्यादातर जब भी पॉसिबिलिटीज़ हो आप हाई एंड लोज को मार्क करिए, वहीं से ट्रेड एग्जीक्यूट करिए। अब ये कैंडल आपकी बुलिश भी हो सकती है और बेयरिश कैंडल भी हो सकती है। कैंडल्स के कलर चाहे जो हो, फ़र्क नहीं पड़ता। बस एक चीज़ ये याद रखिएगा कि किसी भी चार्ट को ट्रेड करते समय, किसी भी चार्ट को रीड करते समय हम लोग जब मार्किंग करेंगे तो ओपन और क्लोज प्राइस से नहीं, हाई एंड लोज को ही मार्क करें। इसके बाद में बात आती है हम कब कब ओपन प्राइस और कब कब क्लोज प्राइस को मार्क करते हैं। चार्ट टू चार्ट ये चीज़ें डिपेंड करती हैं, लेकिन इन जनरल आप देखोगे कि जब हमें किसी भी, अभी हमने जैसा बताया कि एक ये आपका कोई एरिया है, अब इस एरिया पर मेरी एक कैंडल है जो कि हाई एक बना रही है, इस जगह पर एक हाई बना रही है, हमने इसका हाई मार्क कर लिया। एंड इसके बाद में हम देख रहे हैं कि कोई एक कैंडल है जिसने अपना एक गैप अप ओपनिंग दिखाई इस जगह पर और इसने क्लोजिंग कर दी इस जगह पर। अब मेरे लिए ये वीक क्लोजिंग हो, बट इस केस में भी हम लोग लो को ही मार्क करते हैं, लेकिन यहाँ पर इस केस में हम देख रहे हैं कि जो क्लोजिंग है इसके बेसिस पर हमें ये तय करना पड़ रहा है कि प्रीवियस कैंडल के अकॉर्डिंग क्लोजिंग हुई कैसे, क्या है, स्ट्रॉन्ग है या वीक है।
अब हम एक काम करते हैं कि यहाँ पर प्राइस का क्लोज हमें मार्क करना होता है, ये देखने के लिए कि आने वाली कैंडल्स में हमारे इस क्लोज प्राइस के इफेक्ट्स क्या गिर रहे हैं। तो ये टाइप ऑफ सिम्टम्स होते हैं जबकि हम अपने इन रूल्स को ब्रेक करते हैं। अदरवाइज जब भी आप कोशिश करना कि मार्किंग करो, उस केस में आप हाई एंड लोज को ही मार्क करोगे, ओपन एंड क्लोज को ओपन एंड क्लोज को थोड़ा सा अवॉइड करना। ये एक छोटी सी चीज़ थी जो कि क्लियर करनी थी। अब देखिए, एक रूल होता है अपने मार्केट के अंदर जो कि है हाई एंड लोज के अकॉर्डिंग कि हमेशा आपको हाई पर सेलर एंड लो पर बायर्स मिलते हैं। कभी भी आपको किसी कैंडल के हाई पर बायर और लो पर सेलर नहीं मिलेंगे। हाई पर हमेशा आपको सेलर मिलेगा और लो पर हमेशा बायर। जब भी प्राइस को आप रीड करना तो यही सोचकर करना है कि लो पर हमेशा आपको बायर मिलेगा और हाई पर हमेशा सेलर मिलेगा। ये नियम कभी चेंज नहीं होता और इसको ध्यान में रखते हुए आप किसी भी चार्ट के ऊपर मार्किंग या फिर रीडिंग करते करते आगे की तरफ बढ़ोगे। कई सारी स्ट्रेटजीज हम आपको पिछले कई वीडियोस में बता चुके हैं, जिसमें से एक थी हमारी कंफर्म कैंडल trading strategy. इस सिस्टम के अंदर होता क्या है कि हम मेजॉरिटी ऑफ कैंडल्स को देखते हैं कि ब्लैक कैंडल्स पहले फॉर्म हुई है, नेगेटिव कैंडल्स पहले फॉर्म हुई हैं या फिर पॉजिटिव कैंडल्स पहले फॉर्म हुई हैं। अगर कई केस में हम देखते हैं कि पॉजिटिव कैंडल्स ज़्यादा फॉर्म होती हैं और उन मेजॉरिटी ऑफ पॉजिटिव कैंडल्स के बीच में आपको कुछ कुछ नेगेटिव कैंडल्स दिखती हैं जिनकी वॉल्यूम्स बहुत स्लो डाउन होती है। इस चीज़ को देखिए कि प्राइस के अंदर ये जस्ट एक पॉजिटिव कैंडल है, इसके बाद में एक नेगेटिव कैंडल आई, फिर से देखिए positive candle, again positive candle, again positive candle और अगेन पॉजिटिव कैंडल। इस बीच अगर हम ये मान करके चलें कि मेरी ये सेकंड वाली जो कैंडल ये एक नेगेटिव कैंडल है, इसने क्योंकि हाइस तो लगाए हैं बट वॉल्यूम्स कम है, कुछ ना कुछ योगदान इसका चार्ट में है बट जो वॉल्यूम्स हैं वो कम है। और इसके बाद में फिर से पॉजिटिव कैंडल्स की वॉल्यूम आने लगती हैं, अगेन पॉजिटिव कैंडल्स की वॉल्यूम्स आने लगती हैं, अगेन पॉजिटिव कैंडल्स की वॉल्यूम्स आने लगती हैं। तो जिस दिन हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना होता है वो दिन कौन सा है ये डिसाइड करना पड़ता है कि हमें स्टॉक्स को ट्रेड करना कब है। डिपेंड करता है कि वो स्टॉक किस जगह पर ट्रेड कर रहा है, डिपेंड करता है कि जिस जगह पर वो ट्रेड कर रहा है क्या कंफर्मेशंस हैं एग्जीक्यूशंस के या फिर नहीं है, या फिर उस जगह पर वॉल्यूम्स कैसी हैं। अब यहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि पॉजिटिव वॉल्यूम्स लगातार कॉन्टिन्यूसली मार्केट हमें शो कर रही है, पॉजिटिव वॉल्यूम्स भी आ रही हैं और प्राइस अपने किसी रेजिस्टेंस पॉइंट्स को भी टच कर रहा है। इस जगह पर अगर प्राइस ने हाई लगाया तो ज़रूरी नहीं होता है, क्योंकि जो मूवमेंट्स होते हैं वो काफ़ी हाई होते हैं, काफ़ी ज़्यादा मूवमेंट्स होते हैं, तो इस केस में ज़रूरी नहीं होता है कि प्राइस आपका रिट्रेस करने के लिए आपके एरिया पर आए, नहीं पॉसिबल होता है। तो इस केस में हमें same day lower time frame पर यह देखना होता है कि प्राइस ने अगर कोई हाई लगाया, मान लीजिए 915 की एक अगर कोई कैंडल है, तो उस 915 की कैंडल के पास में प्राइस अगर रिजेक्शंस ले रहा है, अगर इसको नीचे की दिशा में गिरना है तो फिर तो ये गिर जाए, हमें शॉर्ट सेलिंग करी नहीं, क्योंकि जो चीज़ हमें समझ में आ रही है यहाँ पर इसके अंदर पॉजिटिवनेस हमें ज़्यादा दिख रही है क्योंकि वॉल्यूम्स यही शो कर रही हैं और प्राइस भी अपने हाइस को कंटिन्यूसली ब्रेक कर रहा है और प्राइस आज अपना एक हाई लगा करके नीचे की तरफ गिर रहा है, तो उसका ये मतलब नहीं कि हम शॉर्ट कर देंगे।
हमें यही देखना होगा कि कंफर्मेशन हमें किस, किधर मिल रही हैं। जब हम बोल रहे हैं कि कंफर्म कैंडल ट्रेडिंग स्ट्रेटजी, तो इसका ये मतलब है कि यहाँ पर वॉल्यूम्स को देखते हुए हमें ये लगता है कि प्राइस में आज जो मूवमेंट है ये अपसाइड की तरफ जाएगी मार्केट, और एक ग्रीन कैंडल हमें बनते हुए दिख जाएगी। और ये हम किस आधार पर बोलते हैं कि मार्केट ने पहले किस तरह के मूवमेंट्स हमें दिखाए। हम ऐसे देख रहे हैं कि प्राइस अपने हाइस को कंटिन्यूसली ब्रेक करता हुआ चला रहा है, ये अपने हाई को कंटिन्यूसली ब्रेक कर रहा है। और आज मार्केट ने एक नाइन फिफ्टीन की कैंडल लगाई है और यहीं पर प्राइस हमारा रिजेक्ट होने लगा। अगर ये गिरेगा तो हम ट्रेड नहीं करेंगे, बट जैसे ही मार्केट हमारा इस स्विंग को ब्रेक करता है हम इस जगह पर अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट करते हैं। ये प्राइस एक्शंस है। आप देखोगे इपिका लैब को जब हम ट्रेड करें तो उसमें कुछ ना कुछ आपको इस तरह के मूवमेंट्स दिखाई पड़ेंगे। आप किसी दूसरे भी स्टॉक में देखोगे और इस तरह के मूवमेंट्स अगर आपको दिखाई पड़ते तो फिर आप वहाँ से वो स्टॉक ट्रेड करोगे। अब ये देखिए इपिका लैब है, इसके अंदर हम वॉल्यूम्स को ऑन कर लेते हैं। इसके बाद से ट्वेंटी सेकेंड के पहले देखिए कितनी सारी वॉल्यूम्स आ रही थी, बट यहाँ पर अचानक से क्या हुआ कि positive candles, positive volumes start हो गई। और ये कैसे हुआ है, क्योंकि एक डाउनफॉल काफ़ी बड़ा पहले, ये जो फॉर्मेशंस बनी इसके पहले एक डाउनफॉल बड़ा सा आया है, इसके बाद में प्राइस सपोर्ट लेने लगा एंड इन सपोर्ट्स के बाद में फिर पॉजिटिव कैंडल्स के ब्रेकआउट होने लगे। देखिए नेगेटिव कैंडल्स सारी बट इनकी वॉल्यूम्स कम है, फिर से पॉजिटिव कैंडल, अगेन देखिए नेगेटिव कैंडल्स आए और फिर से पॉजिटिव कैंडल ने ब्रेकआउट दिखा दिया और कॉन्टिन्यूसली मार्केट अपसाइड की तरफ जा रही है। अब कल की जो मार्केट बनी थी या फिर ये जो स्विंग्स लगे हैं, यहाँ पर प्राइस क्या कर रहा है मेरा, इस चीज़ को समझ पा रहे हैं ना कि ये जो वॉल्यूम्स ने आना अचानक स्टार्ट किया पॉजिटिव कैंडल्स ने, क्या प्राइस हमारा किसी रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रहा है? क्योंकि अभी हमने जैसा बताया कि एक कैंडल के हाई पर हमेशा आपको सेलर दिखाई पड़ता है। सेलर का मतलब होता है कि वो एक रेजिस्टेंस पॉइंट है। अगर प्राइस को अप साइड की तरफ जाना है तो अपने इन रेजिस्टेंस को ब्रेक करना पड़ेगा, रेजिस्टेंस को ब्रेक करना पड़ेगा। तो क्या प्राइस किसी एक रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रहा है या नहीं कर रहा है? क्योंकि ये जो पॉजिटिव वॉल्यूम्स आ रही हैं ये किसी रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के लिए आ रही हैं, जिससे कि मार्केट अपसाइड की हमारी अपसाइड की तरफ जा रही है। अब हमें ये देखना होगा कि मार्केट आज है कहाँ पर। जब हम इसको ट्रेड कर रहे हैं तो इसके अंदर क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं कि प्राइस हमारे डायरेक्शन में जा सकता है। सिंपली आप ये देखिए फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर, अभी हम डेली टाइम फ्रेम के चार्ट को और वहाँ बने हुए प्राइस को नहीं देख रहे हैं, सिर्फ आप वॉल्यूम्स को देखो। यहाँ पर वॉल्यूम्स के क्या ब्रेकआउट हो रहा है। जब हमने मॉर्निंग में स्टॉक सेलेक्ट किया था तो इसके अंदर वॉल्यूम्स के काफ़ी अच्छे ब्रेकआउट होते हैं। आप पहले से देखोगे ये वाली वॉल्यूम को छोड़ दो, इसके बाद में काफ़ी दिन के बाद आज नाइन फिफ्टीन की कैंडल पर आपको वॉल्यूम्स दिख जाएंगे, है ना। यहाँ पर भी देखिए सिर्फ एक ही कैंडल में वॉल्यूम्स आई हैं और उसके बाद में फिर वॉल्यूम्स डाउन पड़ गई। आज कॉन्टिन्यूसली मार्केट वॉल्यूम्स कॉन्टिन्यूसली आ रही हैं और अभी भी देखिए ये तीन बजे की कैंडल है, इसके अंदर मूवमेंट्स काफ़ी बड़े हुए होंगे। ये देखिए कैंडल, ये कैंडल फॉर्म हो रही है, प्रॉफिट्स तो ट्वेंटी थाउजेंड का प्रॉफिट चल रहा है। <laughs> अचानक से मूवमेंट्स हुए। चलिए इसको चलने देते हैं।
अब देखिए हम लोग आ जाते हैं सीधे प्राइस पर। अभी डेली टाइम फ्रेम पर है ना, अब डेली टाइम फ्रेम पर हम लोग प्राइस को देखते हैं। डेली टाइम फ्रेम पर प्राइस हमारा नीचे की दिशा में आया। इसके गिरने की मूवमेंट्स आप देखो, इसको समझो आप कि प्राइस देखिए हमारा नीचे की दिशा में तो आ रहा है, बट जो इसकी वॉल्यूम्स हैं ये कम हो रही हैं लगातार। हमने क्या किया, इस ब्लैक वाली कैंडल का जस्ट लो मार्क कर लिया और प्राइस ने इसके ऊपर जब क्लोजिंग करना शुरू किया यहाँ पर, तो देखिए हो क्या रहा है। अभी जो चीज़ हम बोल रहे थे ना कि वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं और प्राइस ने ये जो वॉल्यूम्स आनी स्टार्ट हुई हैं ये कहाँ पर स्टार्ट हुई हैं, ये हमारी रेजिस्टेंस पर है ना। अब देखिए इस रेजिस्टेंस के पास में वॉल्यूम्स के एक्शंस किस तरह से दिखाई पड़ रहे हैं कि यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही है, जब प्राइस हमारा नीचे की दिशा में आ रहा है तो वॉल्यूम्स मेरी कम हो रही हैं। अगेन देखिए वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट और प्राइस वापस से हमारा सपोर्ट के अंदर, फिर से देखिए वॉल्यूम्स कम हो रही हैं एंड अगेन प्राइस हमारा सपोर्ट के अंदर। मतलब कि इपिका लैब जो लास्ट टाइम गिरा है अभी वापस से ये अपने आप को रिकवर करने की कोशिश कर रहा है और फिर से ये अपने सपोर्ट के अंदर ट्रेड कर रहा है वॉल्यूम्स के वॉल्यूम्स के आने के साथ साथ, मतलब वॉल्यूम्स भी आ रहे हैं एंड प्राइस भी ग्रो कर रहा है, अपसाइड की तरफ मूवमेंट्स आ रही हैं। कल तक देखिए मार्केट ने क्या किया था, एक अच्छे खासे रेजिस्टेंस को ब्रेक किया था, एक मूवमेंट अपसाइड की तरफ आया था। अब अगर हम कल की कैंडल के हाइस को मार्क कर लें, जैसे कि आप सिर्फ ये चीज़ देखो, ये जो ब्लैक वाली कैंडल्स हैं ये प्रीवियस किस रेजिस्टेंस को फेस कर रही हैं, इन्होंने कौन से रेजिस्टेंस को फेस किया है। ये देखिए यहाँ से रेजिस्टेंस ब्रेक हुए, वापस से सेम रेजिस्टेंस को सपोर्ट में कन्वर्ट किया गया और वो जो बड़ी वाली तीन ब्लैक कैंडल्स फॉर्म हुई हैं उन्होंने एग्जैक्ट इसके नीचे आकर के सपोर्ट बनाया और वापस से प्राइस अप साइड की तरफ चला गया। तो मतलब कि ये तो सपोर्ट एरियाज हैं। प्राइस देखिए सेम इसी जगह से अगेन एंड अगेन सपोर्ट लेकर के अपसाइड की तरफ जा रहा है और जो ब्लैक वाली कैंडल्स आप देख रहे हो तो कुल मिलाकर के यहाँ पर प्राइस अपने एक रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रहा है। सेम आप डाउन साइड की तरफ मूव आया था यहाँ पर और वापस से देखिए प्राइस ने कल क्या किया है, एग्जैक्ट रेजिस्टेंस के पास में पहुँच गया। प्रीवियस इतने दिन से हम लोग देख रहे हैं कि प्राइस हमारा पॉजिटिव है, तो आज इस एरिया के पास में प्राइस हमारा किस तरह से रिएक्ट कर रहा है इसको समझिए। अब अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो हम कैसे करें, क्योंकि ये तो अभी तक पूरी तरह से हमें क्लियर हो चुका है कि हमें जाना बाई साइड में है, क्योंकि वही दिशा हमारे लिए सेफ रहेगी, उसी साइड में हमें काम करना होगा। अब कॉन्टिन्यूसली देखिए हाइज ब्रेक, यहाँ पर देखिए क्लोजिंग के बाद में हाई ब्रेक, और फिर से हम क्या करेंगे ना, जो कल की मेरी कैंडल है, कल वाली कैंडल का या सभी कैंडल्स के मार्किंग्स को डिलीट कर देते हैं। फिर से देखिए हम कल कैंडल के, कल वाली कैंडल का हाई मार्क कर लेते हैं। कल वाली कैंडल के हाई के पास में हमें किस तरह के मूवमेंट्स दिखाई पड़ते हैं, ये चीज़ हमें समझ में आएगी लोअर टाइम फ्रेम पर। अभी हायर टाइम फ्रेम पर आपको क्लियर हुआ ना कि कैसे हम लोगों ने इस ब्लैक वाली कैंडल के लोज के पास से अपने प्राइस को रीड किया, वॉल्यूम्स को इंक्लूड किया, और ये समझ में आता है कि हम लोग बाई साइड की तरफ अगर जाते हैं तो ये सेफ रहेगा आज के लिए। अब हम लोग गिरेंगे सीधे फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर। अब फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर देखिए क्या हो रहा है। अब ये हमारा कल का हाई है, आज की जो ओपनिंग है प्राइस ने कल के हाई के ऊपर अपनी ओपनिंग की और डाउन साइड की तरफ क्लोजिंग कर दी।
वापस प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ गया और ये देखिए 915 की रेंज के अंदर घूम रहा है। और ये डेंजर साइन होता है कि प्राइस अगर हमारा 915 की रेंज के अंदर है ना, ये तब तक साइड बना रहेगा जब तक 915 के हाई को ब्रेक नहीं कर देगा। बट यहीं पर हम दूसरी चीज़ ये देख रहे हैं कि प्राइस हमारे 915 की रेंज के अंदर ही रेजिस्टेंस भी फॉर्म कर रहा है। सेम जगह पर हमारे रेजिस्टेंस बन रहे हैं। हमने क्या किया, याद होगा कुछ दिन पहले हमने आपको एक सिस्टम बताया था चौक मॉडल, एंड आपको याद होगा अभी कुछ दिन पहले हमने आपको एक सिस्टम बताया था B O S and CHoCH, break of structure and change of characters. उनका यहाँ पर आप यूज़ करो कि प्राइस क्या कर रहा है, एक रेजिस्टेंस फॉर्म कर रहा है। हमें कंफर्मेशन चाहिए बाई साइड के लिए। तो पूरे दिन देखिए मार्केट ने क्या किया है ना, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस फॉर्म कर दिया और इसके नीचे मार्केट हमारी घूम रही है। हमने क्या किया है कि मॉर्निंग की ये रेजिस्टेंस फॉर्म हो जाने के बाद में जब मार्केट अप साइड की तरफ गई है तो यहाँ पर हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। पेस्ट 728.60। यहाँ पर इतने इत्मीनान के साथ सिर्फ हम इसीलिए क्योंकि हमारा जो एक्चुअल टारगेट है उनको मिल चुका है। अभी जितना भी ऊपर जा कर के मिले वो अपनी किस्मत है। तो कुछ बहुत ज़्यादा हड़बड़ी नहीं करनी, जहाँ भी जारी मार्केट चलने दीजिए, या फिर अभी बिल्कुल एक मिनट के बाद हम यहाँ से एग्जिट कर देंगे। तो 728.60 ये हमारा एग्जैक्ट एंट्री का एरिया था, यहाँ पर हमने अपने एग्जीक्यूशंस किए। आप देखोगे थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम पर, थ्री मिनट्स पर भी आप इसी जगह पर आपको रेजिस्टेंस दिख जाएंगे। तो जैसे ही मार्केट ने ये रेजिस्टेंस अप साइड की तरफ ब्रेक किया, सेम एग्जीक्यूशंस का हमारा एरिया था, यही प्राइस है जहाँ पर हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। अब एक काम करते हैं, यहाँ से पहले तो हम लोग एग्जिट कर देते हैं। स्टॉप लॉस तो कैंसिल कर दिया था, order book stop loss 725.55 का ये स्टॉप लॉस है तो कैंसिल है। एंड ऑर्डर बुक में चलते हैं, पोजीशन बुक में, पोजीशन बुक में seventeen thousand eight hundred and fifty rupees का प्रॉफिट चल रहा है। So square of N S C sixteen thousand seventeen, ये seven four five point seven zero, seven four five point eight zero. Okay, समझ गया, कुछ क्वांटिटीज़ निकल गई होंगी जिस वजह से वो बारह हज़ार दिखा रहा था हमको। प्रॉफिट तो इप्का लैब के अंदर हमने बुक कर लिया, करीब सेवनटीन थाउजेंड के अराउंड का प्रॉफिट है, which is enough, enough in the sense अच्छा प्रॉफिट है। काफ़ी दिन के बाद एक ही ट्रेड में हमें सेवनटीन थाउजेंड का प्रॉफिट हुआ है। अब ये इतना बड़ा प्रॉफिट होना या छोटा प्रॉफिट होना ये अपने हाथ में नहीं होता, अपने हाथ में सिर्फ है कि रीडिंग करें हम लोग, जो अपना काम है वो करें, बाकी मार्केट को जो हमें देना है वो देगी। हमें फिक्स्ड रहना होगा अपने स्टॉप लॉस पर, अपने टारगेट्स पर, और जो एंट्री लेने के लिए हम अपने स्ट्रेटजीज अप्लाई करें उन स्ट्रेटजीज के ऊपर अपना कॉन्फिडेंस हो, बस। इसके अलावा हम कुछ कर ही नहीं सकते। जो करेगी मार्केट करेगी। बीच में डरना, घबराना, निकल जाए, अच्छा प्रॉफिट हो रहा है, कम प्रॉफिट हो रहा है, अरे ये तो लॉस की तरफ बढ़ने लगा, घबराहट में उल्टे सीधे डिसीजन नहीं लेने। कुछ भी जो भी आपको करना है सिर्फ एग्जीक्यूशन से पहले ही करना है। ट्रेड नहीं समझ में आ रहा है, ट्रेड एग्जीक्यूट मत करो, लेकिन एग्जीक्यूशन करने के बाद में गलत हो गया, ये तो होने नहीं चाहिए था, अरे बाई मिस्टेक हो गया, जो हुआ होने दो, अब होने दो, जो हो गया हो गया, आराम से बैठो, कोई हड़बड़ी नहीं। अभी हमने आपको एक सिस्टम बताया जिसके थ्रू हमने इपिका लैब ट्रेड किया था। आई होप कि इपिका लैब आपको समझ में आया होगा। एक हमारी प्रीवियस कैंडल का हाई है, ये डेली टाइम फ्रेम की कैंडल है, इसका रेजिस्टेंस पॉइंट है, कल का जो हाई लगा। इसके बाद में मार्केट ने कल के कैंडल को हाई, कल की इसके बाद में मार्केट ने कल की कैंडल के हाई को ब्रेक कर दिया। ब्रेक करते ही हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर देंगे, हम आज की मार्केट में भी फॉर्म हो रहे रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट देखेंगे। जैसा कि अब ये लोअर टाइम फ्रेम की कैंडल जो कि आज फॉर्म हो रही है, क्या कर रही है मार्केट, यहाँ से नीचे की तरफ जा रही है, अपसाइड एंड वापस से नीचे की दिशा में गिर रही है। हमें चाहिए कि मार्केट आज अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक कर दे। अगर ऐसा होता तो फिर हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। तो सिंपल इस टेक्निक के ऊपर हमने आज के एग्जीक्यूशंस किए। बाकी वॉल्यूम्स के जो कंफर्मेशंस थे वो हमने आपको बताया ही कि वॉल्यूम्स को किस तरह से हमने रीड किया। सिंपल सा ट्रेड था। अभी बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। एक प्रॉपर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, एक प्रॉपर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो उनके स्टेप्स क्या होंगे, स्टॉक सिलेक्शन से लेकर के स्टॉप लॉस एंट्री और टारगेट तक एक एक चीज़ अभी हम आपको बताएंगे। शुरुआती स्टेज में बहुत ही चीज़ें आपकी हेल्प कर देंगी। पूरे प्रोसेस के लिए टेक्निकल एनालिसिस हमारी स्टार्ट कहाँ से होगी, उसके लिए हमें चाहिए होगा एक स्टॉक, सिर्फ स्टॉक नहीं, एक अच्छा स्टॉक। अच्छे स्टॉक से हमारा मतलब है कि प्रोबेबिलिटी कौन से स्टॉक में है कि हमें मूवमेंट्स दिखाएगा। इसके लिए हम लोग यूज़ करेंगे अपने स्टॉक सिलेक्शन के मेथड का, जो कि मनी कंट्रोल से निकालेंगे। मनी कंट्रोल से हमें ये अपने ये स्टॉक्स निकालने होते हैं। हाई वॉल्यूम्स के स्टॉक होंगे जिसके ऊपर आपका जो व्यू है वो पहले से ही फिक्स होगा, उसके अंदर आपको बाइंग करनी है या फिर सेलिंग। अभी कुछ दिन पहले हमने ये वीडियो अपलोड भी किया था स्टॉक सिलेक्शन के ऊपर, और आपने शायद से वो वीडियो देखा भी होगा। अगर नहीं देखा है तो वीडियो आप देख सकते हो, क्योंकि उस वीडियो में भी बहुत सारी चीज़ें हमने बताई हैं स्टॉक सिलेक्शन को लेकर के। अदरवाइज इस वीडियो में तो हम क्लियर करेंगे ही। सो मनी कंट्रोल से हमें ये स्टॉक पिक करना है, हाई वॉल्यूम के स्टॉक्स होंगे, कैसे सिलेक्ट करना है ये भी हम बताएंगे आपको। इसके ऊपर जो व्यू होगा आपका बाई और सेलिंग का, ये स्टॉक सिलेक्शंस के मेथड में ही इनबिल्ट है। अब देखिए, अगर हम लोग स्टॉक्स वहाँ से स्कैनर से लेने जा रहे हैं तो हो सकता है आपके पास कम से कम जो हमने बता रखा है कि टॉप फाइव स्टॉक्स आपको लेने होंगे। ये फाइव बाइंग के आते हैं और फाइव आते हैं आपके सेलिंग के। अब इसी में जो नेक्स्ट स्टेप है अपना स्टॉक्स को शॉर्टलिस्ट करना है। स्टॉक्स को शॉर्टलिस्ट करने के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है पॉइंट ऑफ एक्शन की। पॉइंट ऑफ एक्शन से हमारा मतलब क्या है कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस चार्ट पर ड्रॉ करने के लिए हम कुछ टेक्निक्स का यूज़ करते हैं। अभी उसी में से अपनी एक छोटी सी टेक्निक हम आपको देंगे, प्रैक्टिस करो, उसके थ्रू बहुत आपको हेल्प मिल जाएगी उससे। अब इन सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के थ्रू हम लोग अपने पॉइंट ऑफ एक्शन पे पहुंचते हैं। Point of actions in the sense कि वो जगह जहां से आप लोगों को ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, क्योंकि रैंडमली कहीं से भी हम लोग रेड कैंडल या ग्रीन कैंडल दे करके बाइंग या सेलिंग नहीं कर देंगे। एक अपना पॉइंट प्री डिफाइंड एरिया होता है, उस जगह पर प्राइस के आने का हम वेट करते हैं। इसमें से हमें अपने कुछ स्टॉक्स शॉर्टलिस्ट करने होते हैं, क्योंकि मॉर्निंग में किसी किसी स्टॉक्स के अंदर आप देखते हो कि बड़े बड़े मूव हो जाते हैं। ज़्यादा बड़े मूव अगर कुछ परसेंटेज होती है उसकी, अगर उतने परसेंट कोई स्टॉक चल चुका है तो फिर हम ट्रेड एग्जीक्यूट करते नहीं, उसको छोड़ देते हैं। इसके अलावा कुछ स्टॉक्स होंगे कि जो कि आपके पॉइंट ऑफ एक्शन पर आएंगे ही नहीं या फिर होते ही नहीं, तो उन स्टॉक्स को भी हटा देते हैं। जितने स्टॉक्स बचेंगे वो मेरे शॉर्टलिस्टेड स्टॉक्स होते हैं।
यहाँ तक हमने क्या किया, अपना एक पॉइंट ऑफ एक्शन बना लिया, स्टॉक सेलेक्ट कर लिया और शॉर्ट लिस्ट कर लिया। अब आ जाती है प्राइस की रीडिंग। क्योंकि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के थ्रू हमने कुछ अपनी मार्किंग्स कर ली हैं, अब यहाँ से हमें अपनी रीडिंग करनी होगी कि प्राइस के मूवमेंट्स किस तरह के हो रहे हैं। लाइक एक हाई है, अगेन एक हाई है एंड प्राइस यहाँ पर कुछ कैंडल्स फॉर्म कर रहा है और एक रेंज के बाहर नहीं निकल रहा है, क्योंकि पहले प्राइस ने क्या किया है, अपने हाइस को ब्रेक करके, ब्रेक करके आया है एंड यहाँ पर क्या हो रहा है कि वॉल्यूम्स भी इंक्रीज हो रही हैं, हाइज एंड अगेन देखिए वॉल्यूम्स इंक्रीज हो गई, फिर से वॉल्यूम इंक्रीज हो गई। सो वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रहे हैं और प्राइस हमारा एक रेंज के अंदर रुका हुआ है, फंसा हुआ है। इस जगह पर हम लोग क्या करते हैं ना कि ब्रेक आउट के ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। यहाँ पर आपको break in side trade execute नहीं करना है, क्योंकि ब्रेक इन ट्रेड करने के लिए काफ़ी एक्सपीरियंस चाहिए, कई सारे ट्रेड्स का एक्सपीरियंस आपको इसके अंदर डिमांड होती कि जब हम लोग किसी भी ट्रेड्स का ब्रेक इन साइड एग्जीक्यूशन करते हैं। तो ब्रेक इन साइड एग्जीक्यूट करने के लिए कुछ टेक्निक्स चाहिए होंगी एंड इसके बाद में कुछ छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो बुनियादी चीज़ें हैं वो डिमांड होती है इसके अंदर। तो ऐसे शुरुआती फेज़ में आकर के हम लोग ब्रेक इन साइड ट्रेड नहीं करते थे, हमें इसीलिए ब्रेक आउट साइड ही ट्रेड करेंगे। अभी जो सिस्टम हम आपको बताएंगे। अब लाइक कि प्राइस का ये हाई है एंड हाई के बाद में प्राइस ने क्लोजिंग की, क्लोजिंग के बाद में प्राइस आपका एक रेंज के अंदर रुका हुआ है, लाइक ये वाली अपनी कैंडल हो गई। तो जैसे प्राइस बाहर की दिशा में निकले हम यहाँ से बाइंग करते हैं। अब रीडिंग कैसे करनी कि एक हमारी ये कैंडल है, कैंडल के बाहर एक और कैंडल फॉर्म हुई, इसके अंदर कई सारी कैंडल्स फॉर्म हो रही हैं। वॉल्यूम्स को हम देख रहे हैं तो वॉल्यूम्स भी मेरी इंक्रीज हो रही हैं। वापस से प्राइस हमारे एक रेजिस्टेंस पर, रेजिस्टेंस पर पहुंच गया, क्योंकि ऑलरेडी प्राइस हमारा कई सारे रेजिस्टेंस को ब्रेक करके आया है। फिर से इसने एक रेजिस्टेंस को फॉलोअप किया, ब्रेकआउट हुआ, हम लोग यहाँ से रिटेस्ट पर अपने ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। तो ये आता है रीडिंग्स के अंदर कि आप प्राइस को किस तरह से रीड कर रहे हो, उसके पॉइंट ऑफ एक्शंस के पास में कैसे प्राइस को हम लोग रीड कर पा रहे हैं। कई बार होता है कि प्राइस आपका अप ट्रेंड में है, यहाँ से इसने कुछ रेजिस्टेंस फॉर्म करने शुरू कर दिए।
कई बार होता है।
अब ये जो रेजिस्टेंस बनते हैं, ये जो चैनल फॉर्म होता है, डिपेंड करता है कि हमारे इस चैनल का ब्रेकआउट किधर हो रहा है। लेकिन ये सारी बातें जब हम, हम लोग ये वीडियो बना रहे हैं और जब आप ये वीडियो देख रहे होगे तो बहुत आसान सा लगता है ना, कितना शांत है कि हाँ बहुत आसानी से सारा काम हो जाएगा। लेकिन जैसे ही लाइव मार्केट आती है, चैनल भी एक साइड में लग जाते हैं, ये ब्रेकआउट भी साइड में लग जाता है, फिर जो एक चीज़ बचती है कि आपके मन में जो है वो आपने कर दिया। तो एक चीज़, कोई भी स्ट्रेटजी बहुत ज़्यादा हद तक आपकी हेल्प नहीं कर पाएगी अगर आपने अपने आप को लाइव मार्केट में शांत रखना नहीं सीख लिया। अगर हम ये बोल रहे हैं आपसे कि शांत रखो अपने आप को, तो मतलब क्या है इसका, क्या करना है, शांत रह के हमें करना क्या है? क्योंकि जब रिलैक्स माइंड आपका होगा ना तो आप डिसीज़न अच्छे ले पाओगे, आप एक सही कैंडल चूज़ कर पाओगे, अपनी मास्टर कैंडल एक अच्छी तरह से निकाल पाओगे, जहां से आपको अपनी सारी रीडिंग स्टार्ट करनी होती है, एक सही पॉइंट ऑफ एक्शन आपको मिल पाएगा, अच्छा डिसीजन आप ले पाओगे। अदरवाइज़ क्या होगा ना कि अभी के लिए तो ठीक है, ये आपने चैनल भी देख लिया, सब कुछ देख लिया, डबल टॉप ट्रिपल टॉप जो भी आप लोग जनरली देखते हो सब कुछ देख लिया, बट लाइव मार्केट में कुछ काम नहीं करता।
फिर जब मार्केट क्लोज हो जाती है फिर लगता है अरे ये तो हमने मिस कर दिया था, ये भी मिस कर दिया था। ये सब मिसकंसेप्शंस जितने भी होते हैं ना, ये लाइव मार्केट में हमारी जल्दबाजी की वजह से होते हैं। और ये हम डिस्कस आपसे सिर्फ इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि हमारी बताई हुई सारी चीज़ें बेकार हैं अगर आपने लाइव मार्केट में इसको सही से अप्लाई नहीं किया तो फिर आपका इस सिस्टम से भी बिलीव उठेगा, आपका अपने आप से भी बिलीव उठेगा कि यार हमको तो आता ही नहीं है, हम मार्केट के लिए नहीं बने हुए। इस तरह के थॉट्स मन में आते हैं। तो सीधी सी बात है, अपने आप को जितना हो सके लाइव मार्केट में कंट्रोल्ड रखो, शांत रखो, फोकस्ड रखो। जो करना है पहले से ही क्लियर है। लाइव मार्केट में जाकर के कोई इसके अंदर टेक साइंटिस्ट गिरी नहीं करनी है, कोई एक्सपेरिमेंट नहीं करना है। जो करना था लाइव मार्केट स्टार्ट होने से पहले आपने कर लिया, अब जो पहले से आपने प्लान कर लिया आपको वही करना है। Plan your trade and trade your plan live market में। ये छोटी सी दो लाइन है, इसको अपने कंप्यूटर पर कहीं पर भी लिख करके रख लो अपने पास, ताकि हमेशा आते जाते आप उसको देखते रहो। क्योंकि बातें करना, करना बहुत ईजी होता है, बट एग्जीक्यूशंस के समय में सब कुछ एक साइड चला जाता है। अब देखिए जैसे ये चैनल्स वगैरह हो गए, ये कैंडल्स हो गए, ये सब टेक्निक्स में आता है, प्राइस को हम लोग रीड कैसे कर रहे हैं। एंड इसके बाद में जो नेक्स्ट चीज़ आपको निकल के आएगी वो है ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन, कि ट्रेंड्स को हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। After that money management and risk management आता है। मनी मैनेजमेंट का मतलब कि आपके पास मनी कितना है, आपके पास दस हज़ार है, दस हज़ार के दस हिस्से कीजिए, आंसर आएगा वन थाउजेंड। अभी वन थाउजेंड के दस हिस्से कीजिए, आंसर आएगा हंड्रेड रुपीज़। आपके अकाउंट में अगर दस हज़ार रुपये हैं तो एक दिन की आपकी कैपेसिटी सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ का ट्रेड लेने की है। अगर आप दिन में दो ट्रेड ले रहे हो तो फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ आपको लेने होंगे एक ट्रेड में। ये नियम है, ये क्लास में ये चीज़ें हम बता रहे हैं, बताते हैं। इसके साथ ही साथ मनी मैनेजमेंट के और भी कई सारे अच्छे अच्छे रूल्स होते हैं जिसको कि अगर फॉलो करोगे ना आप लॉस में नहीं जाओगे। भले ही आप टेक्निकली आप गलत हो जाओ, लेकिन अगर आपने सही तरह से मनी मैनेजमेंट फॉलो कर लिया ना, आप लॉस में नहीं जाओगे। ये छोटा सा नियम हमने आपको बताया। दस हज़ार है, दस हज़ार के दस हिस्से करो हज़ार रुपये, हज़ार के दस हिस्से करो सौ रुपये, सौ रुपये से ज़्यादा एक दिन में खर्च करना नहीं है, इतनी चीज़ याद रखिए। अब इसके बाद में आता है रिस्क मैनेजमेंट। अब बहुत से लोग होते हैं कि जो मनी मैनेजमेंट और रिस्क मैनेजमेंट में थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं, और कई लोग तो मनी मैनेजमेंट और रिस्क मैनेजमेंट एक ही मानते हैं। अब रिस्क मैनेजमेंट में ये होता है कि हमें मालूम है कि एक दिन में दो ट्रेड एग्जीक्यूट करने और पर ट्रेड रिस्क हमारा फिफ्टी रुपीज़ का होगा। ओके, अब कोई भी एक ट्रेड हम एग्जीक्यूट कर रहे हैं और उसमें जस्ट इमेजिन कि मेरा पाँच रुपये का स्टॉप लॉस आ रहा है, एंट्री और एंट्री के बाद में जहाँ से मैं अपना स्टॉप लॉस लगाना है वो पाँच रुपये का मेरा स्टॉप लॉस आ रहा है। तो हम क्या करेंगे ना, पचास को पाँच से डिवाइड कर दे, हाँ पचास को पाँच से हम डिवाइड कर देते हैं, आंसर क्या आता है दस, दस क्वांटिटीज निकालनी है। ये होता है हमारा रिस्क मैनेजमेंट। मतलब मेरी रिस्क कैपेसिटी पचास रुपये की है तो हमने अपने इस रिस्क को मैनेज कर लिया।
आपकी रिस्क कैपेसिटी थाउजेंड रुपीज़ की है पर डे की, और आपका जो स्टॉप लॉस आ रहा है वो दस रुपये का आ रहा है, तो आप थाउजेंड को दस से डिवाइड कर दो, हंड्रेड क्वान्टिटीज़ आएंगी, हंड्रेड क्वान्टिटीज़ के साथ में आप अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। ये होता है रिस्क मैनेजमेंट कि हमने अपने रिस्क को भी मैनेज कर लिया और अपने मनी को भी मैनेज कर लिया है। नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है अगर आप इंट्राडे में लॉस कर दो। और फिर ये भी नहीं कि इतना मनी और रिस्क मैनेज करने के बाद में आप नेगेटिव ट्रेड एग्जीक्यूट करने जा रहे हो। इतनी इतनी सारी पढ़ाई भी की, इतनी सारी टेक्निक्स भी हैं, टेक्निकल एनालिसिस भी आपने की है। जैसे क्लास में है करीब दो महीने तक कॉन्टीन्यूसली सिर्फ प्रैक्टिस, सिर्फ प्रैक्टिस, सिर्फ प्रैक्टिस। कुछ क्लास की रिकॉर्डिंग्स भी हम आप लोगों को शेयर करते हैं कि जब एग्जीक्यूशंस होते हैं ना तो उसके अच्छे अच्छे रिजल्ट्स आते हैं। कई बार ऐसा होता है कि पूरे पूरे वीक में सात और आठ ट्रेड एग्जीक्यूट हुए और जीरो स्टॉप लॉस दिया गया है। तो ये सब कुछ निकल करके आता है कि जब एक सही दिशा में हम लोग कॉन्टिन्यूसली फ्लो करते रहते हैं, कॉन्टिन्यूसली उसी दिशा में बढ़ते रहते हैं, फिर बीच में कहीं टूटना नहीं है। अब आता है आपका entry, stop loss and target. So entry, stop loss और टारगेट तो ईजी रहता है। यहाँ पर जनरली जो आप यूज़ कर सकते हो कि अगर आपको शॉर्ट सेलिंग करनी है या बाइंग करनी है। अगर शॉर्ट सेलिंग करनी है तो आपको देखना पड़ेगा कि आपके बेयरिश पैटर्न्स कौन से फॉर्म हो रहे हैं आपके सपोर्ट एरियाज पर। लाइक जो सबसे ज़रूरी चीज़ है, अक्सर आपको देखने को मिल जाएगी कोई भी आपकी मदर कैंडल फॉर्म हो रही है। अगर इस मदर कैंडल के ब्रेकआउट कहीं पर भी नहीं कि कहीं पर भी आपको मदर कैंडल दिख गई, आपके प्री डिफाइंड एरिया पर लोअर टाइम फ्रेम के अंदर अगर मदर कैंडल्स फॉर्म हो रही हैं, ब्रेकआउट हो रहा है, आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो। और मदर कैंडल के साथ साथ कई सारी कैंडल्स हैं, लाइक आप पिन बार देख सकते हो, आप इंगल्फिंग पैटर्न्स देख सकते हो, इतने सारे पैटर्न्स आपको देखने होंगे, है ना। इसके अलावा भी कई सारे पैटर्न्स होते हैं, लेकिन उसी में से कुछ फिक्स कर लो। सारे पैटर्न्स देखोगे तो फिर कहीं जा नहीं पाओगे। कुछ पैटर्न्स फिक्स कर लो। स्टॉप लॉस लगाना है, यहाँ पर आपको करना है बाई। बाई के लिए हमने देख लिया कि इस जगह पर एक मदर कैंडल फॉर्म हो रही है। अब इस मदर कैंडल के ब्रेकआउट पर आपको एग्जीक्यूशंस करने हैं अपने। प्राइस ने जैसे ब्रेकआउट किया, यहाँ पर आप अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। और जो सबसे लेटेस्ट स्विंग होता है, सबसे लेटेस्ट स्विंग या किसी कैंडल का एक सपोर्ट फॉर्म हो रहा है या लेटेस्ट स्विंग होगा, उस जगह पर आप अपना स्टॉप लॉस लगाओगे। और जितना आपका स्टॉप लॉस होगा उससे जस्ट डबल टारगेट करना है, क्योंकि ट्रिपल के लिए हम नहीं बोल सकते, आपका मेथड क्या है ट्रेड एग्जीक्यूट करने का नहीं पता, तो इसीलिए, और क्या आपकी पेशेंस लेवल क्या है वो हमें नहीं मालूम है। तो अभी जो छोटी चीज़ है वन इस टू टू ही अपना टारगेट आपको रखना है। अभी हम लोग स्टॉक्स के ऊपर चलेंगे और वहाँ पर इसको प्रैक्टिस करेंगे। Money control, so money control पर पहले तो होम पर आ जाइए, डायरेक्ट उसी जगह पर ओपन हुआ है। यहाँ पर आपको ऑल स्टेट्स, ऑल स्टेट्स के बाद में highest increase in open interest and increase in price, increase in open interest and decrease in price. Open interest दोनों में ही इंक्रीज हो रहा है। ओपन इंटरेस्ट का मतलब कि वॉल्यूम्स, वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं। सो क्लिक कर देंगे हम लोग, देखिए कितने स्टॉक्स निकला है अपने पास। यहाँ पर परसेंटेज वाले कॉलम में एक बार आप क्लिक कर दो तो जितने भी हाई वॉल्यूम के स्टॉक होंगे परसेंटेज वाले वो आपके पास आ जाएंगे। सवा नौ के बाद में दस बजे तक कभी भी स्कैन कर लो। अब जैसे यहाँ पर अल्ट्राटेक सीमेंट है, हमने कर लिया कॉपी। अब कल आप इस स्कैनर को ओपन करना और जो भी स्टॉक आपके पास आएगा टॉप फाइव निकाल के रख लेना।
सबसे पहले क्या काम करना होगा, अल्ट्राटेक सीमेंट है लाइक कि हमने यहाँ पर इसको अच्छा मूवमेंट हुआ इसके अंदर। अब हमें चाहिए एक पॉइंट ऑफ एक्शन जहाँ से हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। अल्ट्राटेक सीमेंट में हम इमेजिन करके चलते हैं कि आज की ये कैंडल नहीं बनी है और हमें आज का ये स्टॉक ट्रेड करना है, तो हम कैसे ट्रेड करेंगे। सबसे पहले तो ज़रूरत पड़ेगी हम अपने लिए एक स्पेसिफिक पॉइंट निकालें, वो जहाँ से हमें ट्रेड्स एग्जीक्यूट करना हो। देखिए कुछ जो सबसे लेटेस्ट स्विंग हमको लग रहा है वो ये वाला बना, ये हमने एरिया मार्क कर दिया। लेकिन इसके पहले मार्केट देखिए अप साइड की तरफ आई और इसने अपने प्रीवियस स्विंग को अप साइड की तरफ ब्रेक किया और मार्केट इस रेजिस्टेंस को, अपने प्रीवियस स्विंग को पूरी तरह से क्लोजिंग नहीं कर पा रही है। ब्रेकआउट्स हुए हैं बट क्लोजिंग्स नहीं हुई हैं और प्राइस अपने प्रीवियस स्विंग के हाई को एज अ रेजिस्टेंस रिएक्ट कर रही है, बार बार एज अ रेजिस्टेंस रिएक्ट कर रही है। लेकिन इसी जगह पर हम दूसरी चीज़ देख रहे हैं कि रेजिस्टेंस रिएक्ट कर रही है बट मार्केट यहाँ से नीचे भी नहीं जा रही है। अगर ऐसा है प्रीवियस स्विंग हमारे इतना स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस फॉलो कर रहा है तो मार्केट को फिर यहाँ से नीचे चले जाना चाहिए ना, इस जगह से ऐसे नीचे चला जाए। बट देखिए मार्केट नीचे भी नहीं जा रही है, ये इस रेंज के अंदर ही रुकी हुई है और कितने दिन से रुकी है, करीब चार दिन हो गए। हम यहाँ पर देख रहे हैं कि वॉल्यूम्स भी लगातार इंक्रीज हो रही हैं, तो प्राइस का मूवमेंट तो होना चाहिए ना। ये एक तरह से प्राइस एक्शन में बोला जाता है, डाइवर्जन शो करता है कि कुछ ना कुछ मूवमेंट्स होने वाली हैं और हमें रेडी रहना होगा अपने पॉइंट ऑफ एक्शन को लेकर के कि जैसे ही मार्केट इस जगह पर आएगी हमें ट्रेड एग्जीक्यूट कर देना है, क्योंकि यही वो ग्रीन कैंडल जिसके बाहर मार्केट नहीं जा पा रही है। तो जैसे ही मार्केट हमें इस जगह पर मिलेगी हमें क्या करना है, आपको सोचने, यहाँ पर रीडिंग्स तो देखिए करनी पड़ेगी, लेकिन बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना कि क्या करें, क्या सेल करें, बाई करें, क्या करें, क्योंकि हम देख रहे हैं कि प्राइस यहाँ पर एज अ रेजिस्टेंस रिएक्ट कर रहा है। जब भी आ रहा है मार्केट इस जगह से नीचे की तरफ गिर रही है, तो यहाँ पर दो पॉसिबिलिटीज़ बनती हैं, या तो अपनी इस वाली लाइन के पास से हम लोग शॉर्ट सेलिंग कर दें, otherwise long term prospective way से अगर हम लोग चल रहे हैं तो ये जो ग्रीन वाली कैंडल है इसके ऊपर मार्केट नहीं जा पा रही है। सो जैसे ही प्राइस हमारा अप साइड की तरफ मूवमेंट दिखाएगा ना, हम यहाँ से बाइंग करते हैं, क्योंकि ओवरऑल जो हमको दिख रहा है कि मार्केट अपने स्विंग्स को लगातार हाई की तरफ ब्रेक करते हुए आ रही है और ये हमारे कुछ सपोर्ट है और ये मेरा एक रेजिस्टेंस पॉइंट है। क्लियर ना? तो हमने क्या किया, अपना एक पॉइंट ऑफ एक्शन, अभी जो चीज़ हमने लिखी थी रेजिस्टेंस या फिर सपोर्ट्स को ड्रॉ करना, तो डेली टाइम फ्रेम के जो स्विंग पॉइंट्स होते हैं वो भी हमारे लिए एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करते हैं। यहाँ पर हमने कुछ नहीं किया, सिर्फ स्विंग्स को मार्क कर लिया है, ये वाला स्विंग और ये स्विंग देख लो आप। देखिए इस जगह पर मार्केट क्या कर रही है, है ना, लोस पर सपोर्ट्स, हाई पर रेजिस्टेंस। मार्केट लास्ट में अपनी इस ग्रीन वाली कैंडल के हाई के ऊपर गया है, बट जब तक नहीं गया था यहाँ से देखिए इसको रेजिस्टेंस मिल रहे थे और डाउन से सपोर्ट मिल रहे थे। एग्जीक्यूशंस आज मार्केट अपनी वॉच लिस्ट में है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं ना कि जैसे प्राइस हमारे स्विंग पर आए यहाँ से हम लोग अपनी एग्जीक्यूशंस करते हैं। अब दूसरा स्टॉक ले लेते हैं, जैसे मारुति है, ग्लेन ग्लेनमार्क है, ग्लेनमार्क ले लीजिए।
स्टॉक आ गया अपने पास। अब हमने किया ग्लेनमार्क। ग्लेनमार्क के अंदर रीडिंग्स कीजिए। यहाँ पर देखिए कुछ पैटर्न्स बन रहे हैं अपने, जैसे कि Falling Rose पैटर्न बना। Falling Rose में एक दो तीन लगातार तीन दिन वॉल्यूम्स लेस होकर के गिरी हैं डाउनफॉल में। हम क्या करेंगे, इन तीनों कैंडल्स में से जिस भी कैंडल की प्राइस का हाई लगा होगा हम जस्ट उसको मार्क कर लेंगे। तो एक दो तीन यहाँ पर हमने हाई मार्क कर लिया। अब ये मेरा पॉइंट बन गया। ये चीज़ समझ पा रहे हैं ना, जो हम स्टॉक्स को शॉर्टलिस्ट करने की बात करें, क्योंकि यहाँ पर देखिए पांच स्टॉक्स आए। अब ज़रूरी नहीं है कि आप मॉर्निंग में इन पाँच के पाँच स्टॉक्स को ट्रेड ही कर दोगे। जो स्टॉक आपको सही पॉसिबिलिटी देगा ट्रेड करने की, आप वही ट्रेड करोगे। सो अब फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर आ गए। अब देखिए जो हमारा पॉइंट ऑफ एक्शन बना है वहाँ पर मूवमेंट्स कैसी हो रहे हैं, क्योंकि यहाँ तक तो मार्केट अपने रेजिस्टेंस को ही फॉलो कर रही है। ये देखिए रेजिस्टेंस बन रहा है, है ना। अब मार्केट क्या करी, बार बार इस दिशा से जाकर के नीचे की तरफ गिर रही है। अब जैसे ही यहाँ पर हमने क्या बोला कि कोई भी एक बुलिश मूवमेंट्स आपको देखनी है, बुलिश मूव आप देखोगे और जैसे उसका ब्रेकआउट होगा आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, है ना। ये देखिए एक ग्रीन कैंडल, प्राइस ने अप साइड की तरफ अपनी क्लोजिंग की। हम क्या करेंगे, जो भी आपका स्विंग होगा, या तो आप इस मदर कैंडल के नीचे अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हो, या फिर यहाँ पर जो स्विंग्स लग रहे हैं इसके नीचे सेफ रहेगा, मदर कैंडल के नीचे लगा दो। और जैसे ही प्राइस के ब्रेकआउट्स हुए आपको कुछ नहीं करना है, हमें नहीं मालूम है मार्केट कितनी चलेगी कितनी नहीं चलेगी। सिंपली हम सिर्फ और सिर्फ वन इस टू टू लेंगे और यहाँ से चुपचाप बाहर निकल जाएंगे। काफ़ी चली है देखिए मार्केट तो कितनी चली है। कंफर्मेशंस यही करते हैं कि आपके स्टॉक्स में बहुत अच्छी तरह से फिल्टर कर देंगे। वन इस टू टेन वगैरह ये अनरियलिस्टिक चीज़ें नहीं, ये सब चल गई है मार्केट। चलने के बाद में हम इसको कहिए तो और अच्छा कर सकते हैं, वन इस टू हंड्रेड कर देंगे, वो सब नहीं। हमें नहीं मालूम है स्टॉक कितना चलेगा। हाँ हो सकता है कि मूवमेंट इतना फास्ट है तो हम रुक जाते हैं, लेकिन नहीं, हमें वन इस टू टू या वन इस टू थ्री जो भी आपका टारगेट है वो लेंगे और चुपचाप हम मार्केट से बाहर निकल जाएंगे। इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, कोई भी स्टॉक को सिलेक्ट करना है उसके ऊपर सेकेंड टाइम में अपने डेली टाइम फ्रेम के कुछ एरिया निकाल लेने हैं, कुछ पॉइंट्स निकाल लेने हैं एंड then यहाँ से हमें अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट करना है। रिस्क और मनी मैनेजमेंट हमने आपको बता ही दिया है, एंट्री और स्टॉप लॉस लगाने का तरीका हमने आपको बता ही दिया है। टारगेट आपको जस्ट वन इस टू डबल रखने हैं। अब यहाँ पर देखिए अगर हम लोग रीडिंग करेंगे तो किस तरह से कर सकते हैं। सिंपली एक कैंडल हमने ड्रॉ कर ली कल की, कल की कैंडल का हमने हाई मार्क कर लिया। अब यहाँ पर Falling Rose पैटर्न है, Falling Rose पैटर्न के अकॉर्डिंग हमने हाई मार्क किया। अब यहाँ पर सिर्फ आप प्राइस को रीड करो, देखो मार्केट क्या कर रही है, रेजिस्टेंस फॉर्म हो रहा है ना। जब जब मार्केट यहाँ पर आई एक मूव आपको डाउन साइड की तरफ दिख रहा है। लास्ट टाइम क्या हुआ था कि प्राइस अप साइड की तरफ गया, क्लोजिंग की और नेक्स्ट डे वापस से फिर नीचे गिर गया।
है ना, इसी जगह से वापस से मार्केट फिर नीचे गिर गई, फिर से आज उसी जगह पर हमें दिखी है। और लोअर टाइम फ्रेम पर क्या हो रहा था कि वापस प्राइस हमारा रेजिस्टेंस ही ले रहा था। यहाँ पर देखिए ये रेजिस्टेंस ही ले रहा है, बट जैसे ही इसने इस जगह पर एक बुलिश कैंडल का ब्रेकआउट किया, मूवमेंट्स देख लीजिए कितने बड़े हुए हैं। अब जैसे इप्का लैब है, इप्का लैब एक तरह से हमारे ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर पर चल रही है, कॉन्टिन्यूसली उसके स्ट्रक्चर्स ब्रेक हो रहे हैं, कॉन्टिन्यूसली ब्रेक हो रहे हैं। हम लोग टाइम फ्रेम लगा लेते हैं थ्री मिनट्स का। अब जैसे जैसे मार्केट, क्योंकि फुल्ली अप ट्रेंड में है, एक रेंज का ब्रेकआउट मार्केट अप साइड की तरफ, अगेन प्राइस क्या कर रहा है, एक रेंज का ब्रेकआउट वापस से प्राइस अप साइड की तरफ, फिर से क्या हो रहा है, रेंज का ब्रेकआउट, फिर से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ, अगेन देखिए क्या हो रहा है, रेंज का ब्रेकआउट, प्राइस अगेन अपसाइड, ये आज की रेंज है। इस तरह से जो भी स्टॉक आपको कॉन्टिन्यूसली अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट्स दिखा रहे हैं ना, एक अच्छा मूवमेंट आपको ऐसे स्टॉक्स के अंदर दिखता है। इसके ऊपर एक इंडिविजुअल हम वीडियो बना करके अपलोड करेंगे और उससे साफ हो जाएगा। देखिए सिर्फ ब्रेकआउट नहीं, जो आपके ट्रेंड लाइन है सिर्फ उनके ब्रेकआउट्स नहीं, हम देखते हैं कि क्या ब्रेकआउट के बाद में प्राइस किसी जगह पर सपोर्ट ले रहा है। अगर ऐसा होता है तो बहुत हद तक चांस है कि वो ब्रेकआउट आपका सक्सेसफुल हो जाएगा। आई होप कि आज के वीडियो से आपने काफ़ी कुछ सीखा होगा। जो सिस्टम भी हमने आपको बताया वो सिस्टम से काफ़ी आपको हेल्प मिलेगी। यहाँ पर देखिए, इसको थोड़ा सा और बैक कर लेते हैं। Open interest, increase in open interest मैंने आपको बता दिया है, एंड सेकंड वाला increase in open interest and decrease in price, इसको आप देख लो। इसमें काफ़ी सारे एम आर एफ भी आया था आज तो। एम आर एफ कहाँ है, नीचे है, नीचे नीचे नीचे, जैसे B H E L I X, okay, यहाँ पर परसेंटेज पर एक बार क्लिक करना होगा, ठीक है। ये देखिए एम आर एफ आया, तो एम्फेसिस को four, H C L tech, B H E L, Voltas, tech M, I X, P N B, M R F, T C S, Infy, B H E L, Dabur, T C S, ये सारे स्टॉक्स हैं। इतने सारे स्टॉक्स आ गए आपके पास। अब इनको शॉर्टलिस्ट कर लो। शॉर्टलिस्ट कैसे करना है, अपने लेवल ड्रॉ कर लो। जैसे आप जिस भी टेक्निक्स के थ्रू आपको Falling Rose के थ्रू करना है, आपको मदर कंट्री के थ्रू एग्जीक्यूट करना है, लेवल्स अपने ड्रॉ कर लो और देखो कि आपके लेवल पर कौन सा स्टॉक ट्रैवल कर रहा है, क्या कर रहा है, मूवमेंट्स कैसे हो रहे हैं, वहाँ से आपके स्टॉक्स शॉर्टलिस्ट हो जाएंगे। रीडिंग करो, रीडिंग करने के बाद में अपना रिस्क और मनी को मैनेज करो, एंट्री स्टॉप लॉस टारगेट लगा करके स्टॉक को भूल जाओ। इतना ही सिंपल होता है। इसको कॉम्प्लिकेट हम लोग खुद करते हैं, खुद हम लोग कॉम्प्लिकेट करते हैं। चलिए आज के वीडियो हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं एंड आई होप कि वीडियो आपको समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा, आपके काम को ये और आसान करेगा। Thanks, good bye and we will meet again.